बच्चो जैसे हमने सुनाई हैं कि जैसे से हमारी उमर होती जाती है हमारी हड्डिया जो है वो कमजोर होती जाती है एक कारण यह होता है दूसरा कभी गभी एक्सिडेंट हो जाने से या कभी चोट लग जाने से हमारी हड्डिया जो होती है तूट जाती है ऐसे बहुत सारी स तो यह तो हमारी हड़्डियों के बीच में जुटेक्षराइभ में जूरुक चूऑन उनके जुडाओं के बीच चुछाहव करते हैं वहाँ से टूड़ जाते हैं यह इस ही dislocation of bones भी कहते हैं दूसरी प्रोब्लम जो होती है वह थी arthritis जो बहुत कौमा ने आपने सुना होगा arthritis जिसमें knee pain गुटने का दर्द बहुत अधिक दर्द महसूस होता है क्योंकि जो सिनोवेल द्रव भरा रहता है उसमें कमी आ जाती है जिसके कारण बहुत तेज दर्द और सूजन यहां पर आ जाती है जिसे हम arthritis कहते हैं तीसरा जो विकार है वो है slip disc slip disc जो हमारा vertebral column है इसमें जो vertebrae present रहती है यह vertebrae कि अपनी जगे से जब खिसक जाती है अपनी जगे से खिसक जाती है जिसके कारण इसे हम slip disc कहते हैं यह क्यों हो रहा है या फिर किसी प्रकार की चोट लगी होगी या फिर वहाँ पर जो लिगामेंट्स और जो टेंडन्स है टेंडन्स क्या है जो हड्डियों को पेश्यों से जोड रहे हैं इनके इनमें बहुत अधी खिचाओं के कारण वहां से वह धीरे धीरे तूटते चले जाते हैं जिसके कारण यह प्रॉब्लम आ जाती जिससे हम slip में Hugo घूट लगने पर बहुत ढ़िए तो जाती है इसी का हम ऑस्रीक कहते हैं इसके लिए हमें केल्शियम से संबंदित ज्यादा डाइट लेना पड़ता है या फिर हमें अधिक व्यायम करना पड़ता है जिससे ये बिमारी से हम निजाद पा सके और जो लास्ट प्रॉब्लम होती है हड्डियों से संबंदित वो होती है गाउट बच्चों गाउट एक प्रकार का आर्थ जलन करापन ये जब समस्य उत्पन होती है तब ये अंदर में जो लिगामन्स और टेंडन्स होते हैं धीरे देरे ये उस तक पहुच जाते हैं और उनको भी हानी पहुचाने लगते हैं जिसे हम गाउट कह रहे हैं बच्चों ये गाउट का मुख्य कारण होता है हमारे रक यह समस्य उत्पन्न होती है और धीरे धीरे यह हमारे अन्य उतक को भी हाने पहुचाने लगता है जिसे हम गाउट कहते हैं तो बच्चो इस प्रकार आज हमने प्रचलन और गती क्या है यह जाना प्रचलन और गती के कितने प्रकार है और एक कुशी की जिव और बहुकुशी की जो किस प्रकार से प्रचलन और गति करते ये भी हमने देखा साथ ही हमने मनुश्य का skeleton system जिसमें कितनी अनुनोगा पाई जाती है और हिंने हड्यों के नामों के बारे में भी हमने जाना और कंकाल तंठर से संबंधित विकार ऑस्ति उपास्ति से संबंधित विकारों के बारे में भी हमने चर्चा की है इसके अलावा अगर आपके कोई डाउट सो या आप कोई प्रेश्ण पूछना चाहते हो तो हमारा जब ऑनलाइन इंट्राक्शन होगा तो उसमें आप पूछ सकते हैं इसके अलावा असाइनमेंट के लिए आपको कुछ प्रेश्ण दिये जा रहे है उसे हल करकर जरूर इस MLID पर आप भेज दीजे असाइनमेंट प्रशन एक अस्ती संधी किसे कहते हैं उधारन के साथ अस्ती संधी के प्रकारों को समझाईए प्रशन दो प्रचलन और गती में क्या अंतर है अमीबा, हाइडरा और पैरामिश्यम में प्रचलन किस प्रकार से होता है लिखिए प्रशन तीन निम्नलिकित पर टिपणी लिखिए पहला गाउट दूसरा और्थराइटिस तिसरा औस्टियो पोरोसिस प्रशन चार मेखलाय कितने प्रकार की होती है अगर भुजा और अग्छार की होता है कि अप्रचलन चौस्टी होता है